हे गाइस अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. I hope आप लोग ठीक होंगे। अल्लाह करम है हम लोग भी ठीक है आप लोग की दुआ से। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ, ये बेसन है, यानी चने का आटा जो है रहता है वो है, और घी डाली हूँ कढ़ाई में। तो मैं इसका हलवा बनाने जा रही हूँ, बेसन और suji का। तो किस तरह से बनता है आप लोग देखिए, मैं बना रही हूँ। और अभी मैं इसे अच्छे तरीके से भूनूंगी घी डाल के, खूब अच्छे से हो जाएगा। तो देखिए अभी भूनने में आ गया है। तो अब हम इसमें suji डालेंगे, यानी रवा। मैं फिफ्टी फिफ्टी दोनों चीज़ ली हूँ, ज़्यादा मैंने उसमें वो नहीं करी हूँ, दोनों चीज़ बराबर है, इक्वली है। तो ठीक है। और अब मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ, आपको जो पसंद आए ड्राई फ्रूट्स वो डाल सकते हैं आप लोग। मैं इसमें किशमिश डाल रही हूँ क्योंकि किशमिश मेरे शौहर को पसंद आती है, किसी चीज़ में भी बोलते डालो। तो और ये ड्राई फ्रूट्स मेरे फ्राई करे हुए रखे हुए थे, बादाम, पिस्ता, ये सब तो मैंने डाल दी। और चारोली तो ऐसी रखी हुई थी, चारोली भी डाल दी मैंने। तो बस अभी इसको अच्छे से हम लोग, और मैंने और थोड़ा पिस्ता मुझे दिख नहीं रहा था उसमें सिर्फ, तो मैंने पिस्ता ऊपर से काट के थोड़ा सा डाली हूँ। तो और कलर डालिए, फूड कलर आप लोग को जो डालना है फूड कलर डालिए ना, तो ऑप्शनल है, कुछ ज़रूरी नहीं है, नहीं डालेंगे तभी भी। अभी इसमें चीनी डालिए, आप लोग को जितना मीठा लगता है आप लोग उतना डालिए मीठा। तो गाइस मीठा आप लोग को जैसा पसंद है उतना मीठा बनाइए। तो मैं भी इसे अच्छे से मिलाऊंगी, भून तो गया है, suji भी suji भुनी रखी रखती है मेरे पास, जैसे मैं suji ना भून के ही रखती हूँ, नहीं तो क्या कीड़े पड़ने का डर रहता है इसके लिए। तो ज़्यादा suji को मेरे को भूनना नहीं था, सिर्फ मुझे besan ही ज़्यादा भूनना था। तो और चीनी मिलाई हूँ, तो चीनी मिला के भून के हो जाता है। और इसमें आप लोग पानी डालिए अपने हिसाब से और खूब अच्छे से पकाइए, खूब एकदम मस्त नरम नरम मस्त हलवा बना, मस्त रेडी हो गया। देखिए हलवा, बस ज़रा सा इसमें रहता है कसर, पक जाता है हलवा। और इतना बेस्ट बना था हलवा कि क्या बोलूँ आप लोग को मैं, बहुत अच्छा लगा हलवा। तो देखिए गाइस कितना खूबसूरत प्यारा लग रहा है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स ऐड करी हूँ। तो देखिए इसी तरह आप लोग भी बनाइए अपने अपने घरों में और मुझे बताइए किस तरह से बना है कमेंट करके। तो गाइस तो मैं ये वीडियो को यहीं एंड करती हूँ। आप लोगों को करनी है सिर्फ चार चीज़ें, चार चीज़ें करिए, कमेंट, subscribe, subscribe आपको हाथ बढ़ा के करना है, और लाइक, शेयर। तो गाइस ये वीडियो कैसी लगी आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है गाइस। तो subscribe करने के पैसे नहीं लगते हैं। और गाइस अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए। Bye bye, take care.